दस्तक आज तक की उस मुहिम से जुड़ी हुई जहां जन्ता अपनी समस्या आज तक तक पहुँचाती है और हम दस्तक देकर समाधान दिलाने में जुड़ जाते हैं दस्तक at आजतक.com वो जरिया है जिस पर जनता अपनी समस्या पहुचाती है। इसी मेल आईडी पर जारखंड के कम से कम 75 नौजवानों ने इमेल भीजा। कहा है कि जिस जारखंड में साड़े 3 लाग से ज्यादा सरकारी नौकरियों के पद वर्षों से खाली पड़े हैं। वहीं सचिवाले कर्मी भरती का एक इम्तिहान जो आज साल से सिर्फ ताला जा रहा है। पर बार एक नई तारीह के साथ आगे बढ़ा दिया जा रहा है। जिसके लुण्ज पुण्ज और मरियल रवये की कीमत गरीब परिवारों के बिरोजगार बेटे चुका रहे हैं। आज तक ने जब कहा कि आपके पास समस्या है और आप समाधान चाहते हैं तो हमें भेचिए। तब दस्तक के मेल बॉक्स में जारखंड के सैकणों चात्रों ने ये इमेल भेजा जिसका संबंध हजारों लाखों बेरोजगारों से हैं। आज आज आप घर बैठे इन युवाओं के लिए जारखंड की सरकार को जगाने वाली दस तक दीजिए। क्योंकि जारखंड में दो बार सरकार बदल गए। चैन आयोग क्या ध्यक्ष पांच बार बदल गए। आज साल बीद गए। जो परिक्षा 65,000 बेरोजगारों के साथ शुरू हुई। उसमें अब 6,5,5 बेरोजगार बैठने लगे। बेरोजगार परिक्षा के इंतजार में ओवरेज होने लग गए। लेकिन JSSC, CGL यानि जारखंड में सचवाले कर्मियों की भरती परिक्ष आज तक पूरी नहीं हो पाई। परिक्षा का फॉर्म भरते आ रहें, हर बार परिक्षा कैंसल हो जाती है, आगे बढ़ा दी जाती है। इसके पहले मैं बता रहें, जो 16 में ये परकिरिया, 15 में परकिरिया शुरू भी, 16 में होगा, 17 में होगा, 18 में होगा, 19 में होगा, सब परिक्षा तो हो गई, फिर कैंसल कर दिया गया। परिक्षा हो भी गई पीटी, और कंसल कर दिया में इनस का, उसके बाद फिर बोला कि परिक्षा हो तक कोरोना का ला और फिर कंसल हो गया, फिर 21 में बोला, नियुक्ति वर्स होगा, तो फिर आपको वाई डेट दे दिया जाता है, हमलोग नियूक्ति ने हुआ, हमलोग को पिताजी लोग बोल रहे हैं कि अंतिम छनमी यहीं बोलेंगे कि अगर सरकार एकजाम लेता तो ठीक है तो घर आजा बोरिया विस्तर लेके पिताजी मतलब मैला समेती से उधार लेकर हैं हम डेली जाते हैं लाइबरियरी कुछ त्यारी करें हैं आज कुछ मतलब ना वेकेसी निकाल रहे हैं ये सपना देखते हैं इनके परिजन और ये खुद भी कि सरकारी नौकडी मिलेगा और भवी से सुना रहा होगा लेकिन इन तंग कमरों में ही इनकी भवी से जो है कहीं न कहीं ऐसा लगता है कि इस पर ग्रहन लगते जा रहा है इस साल भी 16 और 17 दिसंबर को होने वाली परिक्षा पॉम भरवा कर रद कर दी गई ये हाल तब है जबकि जारखेंग कि सोरेन सरकार ने हर साल पांच लाख रोजगार देने का वादा किया लेकिन ग्रिक आरा विभाग में 73,939 पद खाली है स्कूल शिक्षा में 1,04,000 पद, स्वास्ट विभाग में 73,000 से ज्यादा प्रिश्य विभाग में 3,000, गामीर विकास विभाग में 7,000 से ज्यादा पद खाली पड़े है ऐसे करीब साड़े 3,000,000 पद खाली है और रेजिस्टर्ट विरुजगारों की संख्या 7,000,000 से ज्यादा यानि सिर्थ खाली पद भर ले और समय से इनकी हन करा दे तो आधे विरुजगार जारखंड के सरकारी नौकरी पा जाएंगे लेकिन सत्यानन भोकता श्रम नियोजन मंत्री जारखंड के जिन पर जिम्मेदारी है वो अपना आख कान इतना बंद कर चुके हैं कि आज तक के बेरुजगारों के हक में दस तक देने के बावजूद बाहर जवाब देने इस गेट से नहीं निकल पाते अगर कोई अपरोच भी करता है तो उससे बादचीत तक करना मुनासीब नहीं समझते हैं सचिवाले की भेकेंसी भी 2015 के बाद से लगातार दिकाली जारी है और 12 बार से ज़्यादा इम्तिहान अस्थगित हो चुके हैं बिरोजगारों को पता नहीं कि आखिर उनको कब रोजगार मिलेगा लेकिन इस पर जो है टिपली करना भी मुनासिब नहीं समस्ते हेमन सरकार के मंतरी ठसक पे रहते हैं इसलिए जारखंड सरकार को दस तक देते हुए जगाने की जरुरत है आज तक की दस तक है सचवाले भरती का आठ साल से टाला जाता इम्तिहान तुरंत पूरा कराया जाए साड़े तीन लाग खाली पदों को भरने का काम जवाब देही के साथ किया जाए